तो फ्रेंड्स अभी यहाँ पर दो IPO open और आपके पास में यहाँ पर अपॉर्चुनिटी है। दोनों IPO में किस IPO में आपको अप्लाई करना, लास्ट चांस है। कल एक IPO close हो रहा है, दूसरा IPO परसों क्लोज हो जाएगा। तो किस IPO में आपको अप्लाई करना है, किसे अवॉइड करना है, वो आपके मन में कंफ्यूजन है। सबसे पहले दोनों IPO की GMP देखेंगे। SBFC finance की GMP देखेंगे, 40 रुपये के आसपास चल रहा है, कट ऑफ प्राइस 57 रुपये के आसपास, लिस्टिंग गेन 70% के आसपास मिल रहे हैं। तो एक लोट के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपको कितना बेनिफिट मिलेगा, तो 260 शेयर का ये लोट है, 40 रुपये के आसपास GMP चल रहा है, तो इसके अंदर GMP बन करके आता है 10,400 रुपये अगर एक लोट के लिए आपने यहाँ पर अप्लाई किया है तो। और दूसरा IPO जो यहाँ पर concord biotech का IPO जो कि 8 तारीख को क्लोज होगा, इसका GMP 150 रुपये के आसपास चल रहा है, कट ऑफ प्राइस 741 रुपये, 20% के लिस्टिंग गेन आपको दिख रहे हैं। तो यहाँ पर 150 रुपये के आसपास का GMP चल रहा है, तो 150 बाई 20 अगर आप यहाँ पर करते एक लोट के लिए आप अप्लाई करेंगे तो कम से कम 3000 रुपये के आसपास का लिस्टिंग गेन आपको मिलता हुआ दिख रहा है। ये तो हो गया इसका लिस्टिंग गेन का कंपैरिजन, GMP का कंपैरिजन। अभी दो IPO का कंपैरिजन हम यहाँ पर देखेंगे तो एक IPO जो है 4 तारीख को ओपन हुआ, 8 को क्लोज हो जाएगा, 1551 करोड़ का ये IPO कौन सा है, concord biotech का। ऑफर फॉर सेल की संख्या आप देख सकते हैं, 1 रुपीज़ पर इक्विटी शेयर्स, इसका प्राइस बैंड जो 705 से 741 रुपये, दोनों जगह लिस्टिंग होगा। और रिटेल कोटा जो है यहाँ पर 35% रखा गया, QIB quota 50%, NIA quota 15% है, ठीक है। वहीं पर SBFC finance का जो IPO ये 3 तारीख को ओपन होता है, 7 तारीख को क्लोज हो जाएगा, 1025 करोड़ का IPO। तो यहाँ पर देख लीजिए 1500 करोड़ का, ये 1250 करोड़ का। यहाँ पर फ्रेश इश्यू देखेंगे तो 600 करोड़ रुपए का, ठीक है। और ऑफर फॉर सेल्स सिर्फ 425 करोड़ का, लेकिन यहाँ ऑफर फॉर सेल्स पूरा का पूरा ऑफर फॉर सेल्स ही है ये। और इसके बाद फेस वैल्यू 10 रुपीज़ पर इक्विटी से, इसका प्राइस बैंड देख लीजिए 54 रुपये से 57 रुपये पर इक्विटी शेयर्स, जो कि यहाँ पर 705 से 741 है। ये भी दोनों जगह लिस्टिंग होगा। यहाँ पर भी रिटेल कैटेगरी 35% रखी गई है, जो कि यहाँ पर भी रिटेल कैटेगरी 35% ही रखी गई है। QIB quota 50% है, NIA quota 15%। तो ये इन दोनों के अंदर सिमिलर वस्तु आपको देखने के लिए मिल रही। लेकिन जो कॉनकॉर्ड का जो IPO है, ठीक है, यहाँ पर जो 1551 करोड़ का IPO, ये देख लीजिए पूरा ऑफर फॉर सेल है, लेकिन यहाँ पर देख लीजिए फ्रेश इशू भी आपको देखने के लिए मिल जाता है। इसके बाद में आगे चलते हैं तो देखेंगे यहाँ पर आपका इन्वेस्टमेंट कितना हो रहा है अगर एक लोट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर आप देख लीजिए मिनिमम एक लोट में 20 शेयर्स मिलेंगे, 14,820 रुपये पे करना है। यहाँ पर मिनिमम एक लोट में 260 शेयर मिलेंगे, 14,820 रुपये यहाँ भी पे करना है। सभी कुछ सेम है, खाली शेयर्स की संख्या है, वहाँ पर आपको थोड़ा सा डिफरेंस देखने के लिए मिल जाता है। आप कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स अगर दोनों की आप देखते हैं तो देख लीजिए प्राइस बैंड अनाउंसमेंट 31 जुलाई को हुआ था, जबकि इसका 28 जुलाई को हुआ है। ये एंकर इन्वेस्टमेंट की अलॉटमेंट जो है 3 अगस्त को हुई है।
और यहाँ पर जो एंकर इन्वेस्टर उसकी 2 अगस्त को, ठीक है। ये IPO open हुआ रिटेलर्स के लिए 4 तारीख को, 8 तारीख को क्लोज हो जाएगा, जबकि IPO 3 तारीख को ओपन हुआ, 7 तारीख को क्लोज हो जाएगा। SBFC का अलॉटमेंट 10 तारीख को आने वाला है, जबकि इसका 11 तारीख को आएगा कॉनकॉर्ड का, ठीक है। इसके रिफंड कॉनकॉर्ड के 14 तारीख को आएंगे और SBFC के रिफंड जो है 11 तारीख को। अगर आपको मिल जाता 14 तारीख को आपका जो भी डीमेट अकाउंट्स के शेयर्स क्रेडिट कर जाएंगे। इसकी लिस्टिंग डेट आप देखेंगे तो 16 तारीख को लिस्टिंग हो जाएगा और इसकी लिस्टिंग डेट अगर आप देखते तो 18 तारीख को ये लिस्टिंग हो जाएगा। दोनों के फाइनेंशियल ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ, फिर भी एक नज़र आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं। देख लीजिए 2021 से लेकर 2023 तक का रेवेन्यू concord IPO का, बायोटेक IPO का, तो रेवेन्यू लगातार जनरेट हुआ है, एक्सपेंस लगातार बढ़े, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखेंगे तो भी अच्छे खासे आपको देखने के लिए मिल रहे हैं। यहाँ पर भी 2020 से लेकर 2023 तक देखेंगे रेवेन्यू भी अच्छा खासा बढ़ा है, एक्सपेंस भी बढ़े, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी अच्छा खासा इजाफा आपको देखने के लिए मिल रहा है। दोनों को बड़ी आसानी के साथ आप कंपेयर कर सकते हैं, एक की लिस्टिंग 16 को, एक की 18 को। अब आपके मन में सवाल आ रहा है आपको कौन से IPO में अप्लाई करना है, तो ये आपका अपना विषय है दोस्तों। दोनों IPO के GMPs भी मैंने बता दिए और इसके फाइनेंशियल वगैरह भी आपको बता दिए। एक IPO कहीं ना कहीं आपके पैसे को डबल करने की ताकत रखता है, मैं आपको बता दूं, और दूसरा जो IPO कहीं ना कहीं आपके पैसे को माइनस में भी ले जा सकता है, क्योंकि अगर स्टॉक मार्केट ऊपर की तरफ जाता है तो ठीक है, लेकिन अगर स्टॉक मार्केट कहीं क्रैश हुआ तो जो SBFC finance का जो IPO जिसकी 70% की लिस्टिंग गेन दिख रही है, कहीं ना कहीं 60% या 50% के आसपास आ सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में कहीं ना कहीं आपको फ़ायदा दे सकता है। जबकि दूसरा concord biotech का जो IPO 150 रुपये की GMP चल रही है, इसका कट ऑफ प्राइस देख लीजिए 741 रुपये, 20% के आसपास की लिस्टिंग गेन। अगर मार्केट क्रैश होती है तो 20% से 15% भी आ सकता है या फिर 10% भी जा सकता है, ये देखना होगा, मार्केट के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन दोनों के कंपैरिजन में एक चीज़ आप देखेंगे कि इसकी कट ऑफ प्राइस काफ़ी अच्छी है और इसकी कट ऑफ प्राइस काफ़ी ज़्यादा महंगी देखने के लिए मिल रही है। तो कहीं ना कहीं जो सब्सक्रिप्शन स्टेटस की बात आएगी तो SBFC finance का जो IPO बहुत ज़्यादा सब्सक्रिप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा अकॉर्डिंग concord biotech के IPO के मुकाबले, जबकि दोनों IPO long term के लिए काफ़ी अच्छे हैं। अभी दोस्तों आपको डिसाइड करना आपको किसमें इन्वेस्ट करना है। वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पसेज के लिए था। वीडियो अच्छा लगा लाइक और शेयर जरूर से करना।